film इंडस्ट्री में कई ऐसे Starkids हैं जिन्होंने अपने करियर की शुरुआत को लेकर कहानियाँ बताई और कहा कि कितने स्ट्रगल करके उन्हें पहली film मिली। जैसे कि सारा अली खान को लेकर कहा गया था कि रोहित शेट्टी के साथ film मांगने के लिए सारा अली खान सामने से गई थी। आलिया भट्ट ने भी कहा कि स्टूडेंट ऑफ the year के लिए उन्होंने ऑडिशंस दिए थे। कई Starkids ने अपनी कहानियां सुनाई, इसमें से आलिया भट्ट तो चली, लेकिन बाकी Starkids आज तक अपना टैलेंट नहीं प्रूव कर पाए हैं। अब फाइनली aamir के बेटे ने इस साल Maharaj film से डेब्यू किया। aamir के बेटे ने सबसे कम पीआर किया और ना ही अपने स्ट्रगल की कोई कहानी सुनाई और film में उनके काम को बहुत पसंद किया। और अब जो aamir के बेटे ने बात कही है उसने और लोगों का दिल जीता है। aamir के बेटे जुनैद ने अपने latest इंटरव्यू में कहा कि वो पिछले कई समय से ऑडिशंस दे रहे थे, लेकिन उन रोल्स के लिए वो सेलेक्ट भी नहीं हुए। कुछ फिल्मों के लिए उन्होंने ऑडिशंस दिए, उनके ऑडिशंस सेलेक्ट भी हुए। aamir को भी उनका वो ऑडिशन पसंद आया, लेकिन जुनैद को उस film में सिर्फ इसलिए नहीं लिया गया क्योंकि film का बजट बहुत बड़ा था और जुनैद अभी तक नए-नए स्टार थे, तो इतने बड़े बजट को जस्टिफाई नहीं कर पाते। यही कारण है कि फाइनली Maharaj film से उन्होंने film इंडस्ट्री में डेब्यू किया, जो बेहद कंट्रोवर्शियल सब्जेक्ट था। film को रिलीज करने से पहले भी काफी प्रॉब्लम्स आई। यशराज फिल्म्स ने इस film को बिना ट्रेलर, बिना प्रमोशन के ही डायरेक्ट नेटफ्लिक्स पर रिलीज कर दिया था। हालांकि इस film को बहुत देखा गया और film को पब्लिक का रिस्पॉन्स अच्छा मिला है। अब जुनैद ने कहा है कि ये बात सच है कि Maharaj के लिए उन्होंने ऑडिशन दिया था और उसके बाद वो सेलेक्ट हुए, लेकिन वो ये बात भी मानते हैं कि aamir khan का बेटा होने की वजह से उन्हें ये film मिली है। अगर aamir khan का बेटा वो नहीं होते तो शायद ये film भी उन्हें नहीं मिलती। तो एक स्टार किड होते हुए उन्होंने अग्री किया कि मेरे पिता की वजह से मुझे ये film मिली है। ये बात जुनैद की लोगों ने बहुत पसंद की है, क्योंकि अक्सर Starkids जिन्हें प्लेट पर सजाकर फिल्में मिलती है वो जानबूझकर अपनी स्ट्रगल की कहानियां सुनाते हैं, अपने आप को एक स्ट्रगलिंग एक्टर बताते हैं। हालांकि उनकी ये झूठी कहानियां पब्लिक ने नहीं खरीदी, लेकिन जब जुनैद ने दिल से सच बोला तो लोगों को उनकी बात बहुत पसंद आई।